नमस्कार दोस्तों, Nifty एंड Bank Nifty की Weekly Analysis वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस सीरीज़ के अंदर हम बेसिकली देखते हैं कि Nifty, Bank Nifty और उसके अंदर जो लिस्टेड Top Heavy Weight Stocks हैं वो next वीक के अंदर कहां से रेजिस्टेंस ले सकते हैं, कहां से सपोर्ट ले सकते हैं। तो देखने के लिए बने रहिएगा मेरे साथ ओनली टेक्निकल चैनल पर। अगर दोस्तों मेरा चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियो पाने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए अपना एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। हम चलते हैं Nifty 50 के चार्ट के ऊपर। यहाँ पे मैंने Nifty 50 का वीकली चार्ट लगाया, यानी कि हर एक कैंडल पूरे वीक को रिप्रेजेंट कर रही है। ये देखिए यहाँ पे आपको एक पिंक कलर की लाइन दिखा रही होगी जो कि Nifty 50 के अंदर काफ़ी टाइम से इनफैक्ट 2018 से रेजिस्टेंस का काम कर रही है। एक बार इसने यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया, एक बार यहाँ पे, एक बार यानी कि तीसरी बार यहाँ पे, और फोर्थ टाइम उसी रेजिस्टेंस के आसपास ये आके खड़ा हो गया है। साथ साथ अगर आप ये पूरा जो अपवर्ड ट्रेंड है इसको अगर चैनलाइज करें तो आपको एक चैनल और दिखाई दे रहा होगा। ये देखिए पूरा अपवर्ड चैनल है, ये चैनल का अपर पार्ट है और ये चैनल का लोअर पार्ट है। तो वीकली टाइम फ्रेम के अंदर अगर हम देखें तो Nifty 50 एकदम अपने रेजिस्टेंस के आसपास आके खड़ा हो गया है और यहाँ से पूरे पूरे चांसेस हैं कि मार्केट करेक्ट हो सकती है। अब एक बार डेली टाइम फ्रेम के अंदर चलते हैं। ये देखिए हम डेली टाइम फ्रेम के अंदर आ गए हैं। मैंने साथ साथ आपको Nifty 50 के अंदर फ्यूचर को शॉर्ट करने की भी सलाह दी थी और मैंने जो स्टॉप लॉस बताया था वो 13,000 का बताया था। तो अगर आपने वो ट्रेड लिया है तो उस ट्रेड के साथ दोस्तों बने रहिए। हमें दिक्कत तभी होगी जब मार्केट ये जो कि रेंज की फॉर्मेशन कर रही है जो, और उसका जो रेंज का अपर पार्ट है वो है हमारा 12,970 का। Nifty 50 12,970 के ऊपर अगर क्लोज करे तभी हमें कोई इश्यू हो सकता है, तभी हमें कोई प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन ये ट्रेड काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे हमारा जो स्टॉप लॉस बनता है वो काफ़ी छोटा है और हमारे टारगेट जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था बारह पाँच सौ, बारह दो सौ और 12,000 तक के हमें टारगेट मिल सकते हैं। लेकिन इसको दोस्तों ट्रेंड रिवर्सल समझने की गलती मत कीजिएगा। ये हो सकता है सिर्फ मार्केट की करेक्शन है। ट्रेंड रिवर्स तभी होगा जब जो हमारा Nifty 50 है 12,000 के नीचे कम से कम दो क्लोजिंग दे, या फिर ये जो हमारा चैनल का जो अपवर्ड चैनल है जो मैंने आपको बताया था अभी, ये वाला जो चैनल है, इस चैनल के जो लोअर जो सपोर्ट लाइन इसको तोड़ के नीचे ट्रेड करे तभी हम मानेंगे कि ट्रेंड रिवर्स हो गया। तो फिलहाल जो है मेरे हिसाब से Nifty 50 के अंदर हमें करेक्शन मिलनी चाहिए। हालांकि एक बार चार्ट के ऊपर देख लेते हैं कि next वीक के अंदर Nifty 50 के अंदर कौन सा लेवल सपोर्ट या रेजिस्टेंस का काम करेगा। तो जैसे कि मैंने आपको बताया जो 12,970 का जो लेवल है वो Nifty 50 के लिए इमीडिएट रेजिस्टेंस का काम करेगा। अगर 12,970 के ऊपर क्लोज कर देता है तो हम समझेंगे कि अब Nifty 50 में करेक्शन का टाइम स्टार्ट अभी नहीं हुआ है। हमें बाई साइड में तभी जाना जब 13,000 के ऊपर हमें कम से कम दो क्लोजिंग मिलेंगी। तो जो इमीडिएट सपोर्ट फिलहाल जो चार्ट के ऊपर निकल के आ रहा है Nifty 50 का वो है 12,700 का। 12,700 के नीचे अगर ये क्लोज करता है तो फिर हमें 12,600, और बारह पाँच सौ तक के टारगेट नेक्स्ट वीक के अंदर मिल सकते हैं। अगर और ज़्यादा वीकनेसेस रहती है इसके अंदर तो फिर हमें बारह दो सौ से लेकर बारह हज़ार तक के भी टारगेट Nifty फिफ्टी के अंदर मिल सकते हैं। लेकिन जो मेन जो सपोर्ट एरिया है जो इसके Nifty फिफ्टी के लिए काम करेगा वो है हमारा बारह हज़ार का एरिया। यहाँ पे हमें डबल सपोर्ट मिल रहा है, एक तो ये चैनल का जो ये हमारा पूरा अपवर्ड चैनल है उसका यहाँ पे सपोर्ट मिलेगा और साथ साथ जो बारह हज़ार जो इसके लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर रहा था अब हो सकता है वो इस Nifty फिफ्टी के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करे। अब चलते हैं Nifty बैंक के चार्ट पर। Nifty बैंक का डेली चार्ट आपके सामने है। ये देखिए यहाँ पे भी एक चैनल की फॉर्मेशन हुई थी और इसने इस चैनल का शानदार ब्रेकआउट दिया था और वहाँ से हमें पंद्रह सौ से ज़्यादा का हमें जो है मूवमेंट मिला था। अब यहाँ से एक मेन जो रेजिस्टेंस मुझे दिखाई दे रहा है फिलहाल वो है उनतीस हज़ार आठ सौ तीस का। अगर उनतीस आठ सौ तीस के ऊपर एक क्लोज करने में कामयाब हो जाता है तो आप मान के चलिए कि Nifty बैंक के अंदर कम से कम सात सौ से आठ सौ पॉइंट ही और मूवमेंट हमें मिल सकती है, जो इस इंडेक्स को लेके जाएगी तीस हज़ार सात सौ या आठ सौ तक। हालांकि फ़िलहाल इसका जो इमीडिएट सपोर्ट है वो है उनतीस हज़ार का। अगर उनतीस हज़ार के नीचे क्लोज करता है तो फिर धीरे धीरे करके हमें अट्ठाईस पाँच सौ से लेके अट्ठाईस हज़ार और सत्ताईस सात सौ तक के भी लेवल ये नेक्स्ट वीक के अंदर दिखा सकता है। और साथ साथ अगर मैं और पीछे जाऊं, हिस्ट्री में बैक टेस्ट करूं, तो यहाँ पे आपको कुछ और रेजिस्टेंस लाइन दिखाई दे रही होगी। ये जो वाले जो नीचे वाली जो रेजिस्टेंस लाइन है उसका भी यहाँ इसको जो ये हम मेरा जो लेवल है उनतीस आठ सौ तीस के आसपास इसको रेजिस्टेंस फेस करना पड़ सकता है। तो ये जो फ़िलहाल जो एरिया है इसके लिए पूरा उनतीस आठ सौ से लेके उनतीस नौ सौ या तीस हज़ार तक का जो लेवल है वो इसके लिए मेन रेजिस्टेंस का काम करेगा। और सपोर्ट मैंने आपको बता दिया, इमीडिएट सपोर्ट उनतीस हज़ार का है। मेन जो सपोर्ट इसके लिए अब होगा वो होगा सत्ताईस हज़ार सात सौ के आसपास। तो चलिए एक बार Nifty और Bank Nifty के अंदर जो लिस्टेड Top Heavy Weight Stocks हैं उनको भी चार्ट पे देख लेते हैं कि उनके नेक्स्ट वीक के अंदर क्या सपोर्ट या रेजिस्टेंस हो सकते हैं। सबसे पहले H D F C bank. H D F C bank का डेली चार्ट आपके सामने लगा हुआ है। इसका जो इमीडिएट रेजिस्टेंस मुझे दिखाई दे रहा है वो है करीब करीब चौदह सौ बाईस के आसपास। चौदह सौ बाईस के ऊपर ये क्लोज करने में कामयाब हो जाता है तो फिर हमें चौदह सौ अस्सी तक के भी लेवल ये दिखा सकता है। ऊपर जो पिंक कलर की आपको जो लाइन दिखाई दे रही है वो इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लाइन है। वो ऑलमोस्ट टू थाउजेंड एटीन से इसके लिए एक रेजिस्टेंस का काम कर रही है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, बहुत बार यहाँ से इसने रेजिस्टेंस लिया है। तो इसके ऊपर अगर क्लोज करता है तो फिर इसका जो नेक्स्ट टारगेट हमारा चौदह सौ अस्सी का होगा। इमीडिएट जो सपोर्ट है वो है तेरह सौ सात या तेरह सौ दस के आसपास, जो इसका प्रीवियस जो फिफ्टी टू वीक हाई था उसी के आसपास इसको इमीडिएटली जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिल सकता है।
फिलहाल अगर ये 1350 के नीचे क्लोज करता है तो 1300 से लेकर 1310 तक आ सकता है। अगर उसके नीचे क्लोज करता है तो इसके अंदर वीकनेस थोड़ी ज़्यादा आ सकती है। इन डेट केस ये 1250 तक आ सकता है। अब चलते हैं आईसीआईसीआई बैंक के ऊपर। इसके अंदर भी एक चैनल की शानदार फॉर्मेशन हो रही थी और फिर इसने चैनल का ब्रेकआउट दिया और यहाँ पे इसने लगभग 500 तक का हाई मारा है। लास्ट वीक भी मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे एक 10 पॉइंट की और अभी रूम बचता है, तो इसने लगभग जो हमने लेवल आपको बताया था 500 का, तो लगभग वही 500 का हाई बनाया और वहाँ से ये रिवर्ट हो गया है। अगर आप इस 500 के, अगर आप ये 500 के ऊपर क्लोज करता है तो फिर ये हमें 515 तक के लेवल आसानी से दिखा सकता है। और डाउन साइड के अंदर, और डाउन साइड के अंदर अगर ये 468 का जो लेवल है अगर उसके नीचे क्लोज करता है तो फिर धीरे धीरे करके 450 और 442 तक आ सकता है। 442 का जो लेवल है वो इसके लिए इम्पोर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा। एक तो ये जो चैनल का जो अपर पार्ट है यहाँ से सपोर्ट मिल सकता है इसको, और दूसरा ये देखिए मल्टीपल टाइम इसके लिए रेजिस्टेंस का काम किया था इस लेवल ने, इसीलिए ये जो लेवल है इसके लिए फ़िलहाल नेक्स्ट वीक के अंदर हो सकता है बहुत अच्छे सपोर्ट का काम करे। चलते हैं अब कोटक महिंद्रा बैंक के ऊपर। कोटक महिंद्रा बैंक एकदम हाई पे हाई बनाया जा रहा है, जब से इसने अपना 52 वीक हाई जो निकाला है जो कि था इसका 1740 के आसपास, उसके बाद ये लगातार हाई पे हाई बनाया जा रहा है। इसके अंदर मुझे फ़िलहाल कोई वीकनेस दिखाई नहीं दे रही। और अगर आप ये पिंक कलर की रेजिस्टेंस लाइन देखें जो इसके लिए लगभग 2018 से वैलिड है और इसने यहाँ पे मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस लिया है, अगर हो सकता है ये उसको अगर टच करने जाए तो इसका जो टारगेट यहाँ से निकल के आ रहा है वो करीब करीब 1990 से लेके 2000 तक का टारगेट इसके लिए निकल के आ रहा है। सेल साइड का मेरा इसके अंदर कोई व्यू नहीं है। जब भी आपने प्रीवियस हाई के ऊपर ट्रेड करे तो आप इसके अंदर बाइंग पोजीशन बना सकते हैं। इमीडिएट सपोर्ट इसके लिए वही लेवल जो इसका 52 वीक हाई था यानी कि 1740 का जो लेवल है वो इसके लिए इमीडिएट सपोर्ट का काम करेगा। अब बात करते हैं एसबीआई की। एसबीआई का डेली चार्ट आपके सामने है। इसके लिए जो नेक्स्ट स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करेगा वो है हमारा 260 का लेवल, यानी कि अगर ये 250 के ऊपर ट्रेड करता है तो, तो हमें ये 260 तक का लेवल दिखा सकता है। फिलहाल जो इसका जो रेजिस्टेंस जोन है वो 240 से 250 तक का ही है, वहीं पे ये स्ट्रगल कर रहा है। हालांकि इसके अंदर भी वीकनेसेस के कोई साइन नहीं है। अगर ये अपना जो 240 के नीचे अगर ये ट्रेड करता है तो धीरे धीरे करके ये जो रेजिस्टेंस की लाइन थी अब इसके लिए सपोर्ट का काम कर सकती है, तो ये 220 तक नेक्स्ट वीक के अंदर आ सकता है। चलते हैं अब एक्सिस बैंक के ऊपर। एक्सिस बैंक भी जैसा कि मैंने आपको लास्ट वीक के अंदर बताया था कि इसके, इसमें भी थोड़ा बहुत अभी रूम बचा हुआ है। इसका भी चार्ट जो है काफ़ी पॉजिटिव था। हमने आपको लेवल आई थिंक 613 के ऊपर आप, आपको बताया था कि 635 तक के लेवल दिखा सकता है। इसने 640 तक का हाई मारा है और वहीं से रिवर्स होने की तैयारी कर रहा है।
इसके अंदर फ़िलहाल वीकनेस मुझे अब भी कोई दिखाई नहीं दे रही है। चार्ट इसका काफ़ी अच्छा है और इसके लिए जो फ़िलहाल इमीडिएट सपोर्ट का काम करेगा वो होगा हमारा 560 का लेवल, और जो 640 का जो लेवल है जिससे ये रिवर्स हुआ है वो इसके लिए काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। इसको पार करना इसके लिए काफ़ी मुश्किल साबित हो सकता है। जैसा कि आप पीछे भी देख सकते हैं, इस लेवल ने काफ़ी बार इसके लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस दोनों का काम किया है। तो यहाँ पे ये 640 का जो लेवल है इसके लिए बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर सकता है। हालांकि नेक्स्ट वीक के अंदर अगर आपको ये 617 के ऊपर ट्रेड करता दिखे तो दोबारा से आपको 630 से लेकर 640 तक के लेवल दिखा सकता है। और अगर 590 के नीचे अगर ये ट्रेड करे तो धीरे धीरे करके आपको 560 तक के लेवल भी ये दिखा सकता है। 560 इसके अंदर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट अब बन सकता है। चलते हैं अब रिलायंस के ऊपर। रिलायंस के ऊपर जैसा कि मैंने आपको कहा कि जब तक इस चैनल के अंदर ये नहीं आ पाएगा तब तक ये हमें अपवर्ड मूव नहीं देगा। मैंने डाउन साइड की ही पॉसिबिलिटी आपको बताई थी और धीरे धीरे देखिए ये 1900 तक के लेवल के आसपास आ चुका है। अब इसके अंदर जैसे ही आपने प्रीवियस लो को तोड़ेगा, यानी कि इस कैंडल का जो लो है जो है हमारा अठारह सौ पचानवे का, 1890 के नीचे अगर ये ट्रेड करेगा तो धीरे धीरे करके 1850 और 1830 तक के लेवल हमें दिखा सकता है। 1830 का जो लेवल है वो इसके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि ये इसका प्रीवियस स्विंग लो है, यहीं से इसने उठना शुरू किया था। आप चाहें तो एसआईपी मोड में 1800 1850 के आसपास अगर आपको मिले तो इसके अंदर एक्युमुलेशन स्टार्ट कर सकते हैं। अपवर्ड साइड के अंदर फिलहाल मुझे इसके अंदर कोई मूवमेंट दिखाई नहीं दे रही है। अपवर्ड साइड के अंदर इसमें मूवमेंट तभी होगी जब कम से कम ये 2090 के ऊपर क्लोज करेगा। अब चलते हैं एचडीएफसी के चार्ट के ऊपर। एचडीएफसी का जो डेली चार्ट है वो आपके सामने है। इसके अंदर जो मुझे इमीडिएट रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है वो है हमारा 2355 से लेकर 2360 तक का लेवल। साथ साथ यहाँ पे एक आपको ऊपर पिंक कलर की रेजिस्टेंस लाइन दिखाई दे रही होगी, वो भी इसके लिए रेजिस्टेंस का काम कर सकती है। बाई साइड के अंदर यानी कि अपसाइड मूवमेंट के लिए इसको कम से कम 2390 के ऊपर क्लोज करना पड़ेगा, तभी ये ऊपर की साइड में हमें 2450 तक के भी लेवल दिखा सकता है। फिलहाल इसके अंदर जो कैंडल की फॉर्मेशन हो रही है डेली चार्ट में वो वो काफ़ी इनडिसीजिव या फिर वीक कैंडल की फॉर्मेशन हो रही है। तो इस अगर ये 2300 के नीचे क्लोज करता है तो धीरे धीरे करके फिर हमें ये 2230 तक के लेवल भी दिखा सकता है। अब इसकी कैंडल के अंदर वीकनेसेस दिख रही है, साथ साथ इसको डबल रेजिस्टेंस फेस करना पड़ रहा है। एक तो ये हमारा 2355 का लेवल है, दूसरा यहाँ से जो रेजिस्टेंस की लाइन है। तो मेरे हिसाब से नेक्स्ट वीक के अंदर अगर ये आपको तेईस सौ के नीचे अगर क्लोज करता दिखे तो धीरे धीरे करके ये 2230 तक के लेवल भी आपको ये दिखा सकता है। 2230 का जो लेवल है वो इसके लिए अब स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम कर सकता है। चलते हैं हिंदुस्तान यूनिलीवर के ऊपर। हिंदुस्तान यूनिलीवर के अंदर ट्रायंगल पैटर्न की फॉर्मेशन हुई थी और इसने ऑलमोस्ट इसका ब्रेकआउट भी दिया था, लेकिन हमारा जो बाइंग लेवल था, हमारी जो कंडीशन थी वो सेटिस्फाई नहीं हुई थी। हमने आपको बोला था कि कम से कम 2200 के ऊपर अगर क्लोज करे तभी हमें बाई साइड के अंदर जाना है, लेकिन ये क्लोज करने में फेल हो गया और दोबारा से इसी ट्रायंगल पैटर्न के अंदर ये आके घुस गया है। तो इसका जो इमीडिएट जो रेजिस्टेंस है वो हमारा 2150 का, 2150 के ऊपर क्लोज करता है तो दोबारा से हमें बाईस सौ अस्सी से सॉरी इक्कीस सौ अस्सी से लेकर इक्कीस सौ नब्बे तक के टारगेट हमें दिखा सकता है। और इमीडिएट जो सपोर्ट है इसका वो है 2100 का लेवल। 2100 के नीचे अगर क्लोज करता है तो फिर हमें ये 2060 से लेकर 2050 तक के लेवल भी दिखा सकता है। हालांकि अगर इस ट्रायंगल पैटर्न का डाउन साइड में इसको ब्रेकडाउन देना है तो उसके लिए इसको कम से कम 2050 के नीचे क्लोज करना पड़ेगा, तब हम मान सकते हैं कि इस ट्रायंगल पैटर्न का डाउन साइड में ब्रेकडाउन हो गया। चलते हैं अब आईटीसी के ऊपर। आईटीसी का जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है वो है हमारा 175 का लेवल। इसके लिए जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का एरिया है वो है हमारा पूरा 190 से लेके 200 का एरिया। इसको, इसको निक-, इस एरिया को इसका निकाल पाना काफ़ी मुश्किल हो सकता है। ये जो रेजिस्टेंस है इसके लिए आप देख सकते हैं काफ़ी बार इसने बहुत स्ट्रॉन्ग एक वॉल के रूप में काम किया है, तो यहाँ से इसको निकाल पाना बहुत मुश्किल हो सकता है। अगर ये आपको क्लोजिंग दे भी देता, अगर 192 के ऊपर क्लोजिंग दे देता है तो फिर भी ये मैक्स 200 तक ही जा सकता है। ये इसका पूरा रेजिस्टेंस एरिया है। के लिए अगर देखूँ नेक्स्ट वीक के लिए तो इसको 180 के नीचे क्लोज करना पड़ेगा। 180 के नीचे क्लोज करता है तो धीरे धीरे 175 तक के ये लेवल नेक्स्ट वीक के अंदर दिखा सकता है। चलते हैं अब टीसीएस के ऊपर। टीसीएस के अंदर मैंने आपको बताया था यहाँ पे एक तो जो चैनल था उस चैनल का इसने ब्रेकआउट दिया था, उसके बाद ये यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है, एक रेंज की फॉर्मेशन कर रहा है और ये जो चैनल का अपर पार्ट है वो उसके लिए रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। साथ साथ ये जो रेजिस्टेंस की लाइन है वो भी इसके लिए एक काफ़ी अच्छा खासा रेजिस्टेंस का काम कर रही है। जैसा कि आप देख सकते हैं बार बार इसी लाइन से रेजिस्टेंस ले रहा है। अपसाइड के अंदर इसको 2730 के ऊपर क्लोज करना पड़ेगा, जब जाके ही हमें अपसाइड के अंदर मूवमेंट देगा। डाउन साइड के अंदर इसको 2600 के नीचे क्लोज करना पड़ेगा, ये उसी दिन हमें करीब करीब 50 पॉइंट की मूवमेंट डाउन साइड में दे सकता है। फिलहाल एक रेंज की फॉर्मेशन हो रही हो रही है, आप देख सकते हैं रेंज का जो अपर पार्ट है वो 2720 के आसपास है और लोअर पार्ट जो है हमारा वो 2600 के आसपास है। और ऐसी ही सेम जो रेंज की फॉर्मेशन हो रही है वो हो रही है इन्फोसिस के अंदर। इन्फोसिस में भी देखिए, ये जैसा कि मैंने आपको लास्ट वीक के अंदर ही बताया था कि एक रेंज की फॉर्मेशन हो रही है। रेंज का अपर पार्ट है 1150 के आसपास और लोअर पार्ट है हमारा 1050 के आसपास। यहाँ पे हमारा 2-3 बार रेजिस्टेंस लिए ले चुका 1150 के आसपास। और मैंने ये भी कहा था कि या तो अगर आप रिस्की ट्रेडर हैं तो यहाँ से आप शॉर्ट पोजीशन भी ले सकते हैं, धीरे धीरे करके आपको 1100 से लेके एक हज़ार अस्सी और साठ तक के भी टारगेट आपको मिल सकते हैं। और अगर आप रिस्की ट्रेडर नहीं है तो आप इस रेंज का ब्रेकआउट होने का या फिर ब्रेकडाउन होने का वेट कर सकते हैं। तो ये थी हमारी दोस्तों Nifty और Bank Nifty की Weekly Analysis वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। आपका कोई भी क्वेरी है, सजेशन है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।